Guys welcome back to my YouTube channel tech biker. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे, बिल्कुल सेफ होंगे। भाई पहली चीज घर में चश्मा लगाया है उसके लिए सॉरी, क्योंकि अभी आंखें अच्छे से नहीं खुली है, बट वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो बनाना भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। आप सभी को पता है कि भाई फाइनली बजाज ने अपनी बेहतरीन सी Pulsar N125 launch कर दी। सबसे पहले भाई कमेंट करके ऑनेस्टली बताना कि आपको ये बाइक कैसी लगी। ये वीडियो कह सकते हो रोस्ट भी होने वाली है, इन्फॉर्मेटिव भी होने वाली, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें शेयर करेंगे आपसे जो कि पेड यूट्यूबर्स आपको नहीं बताएंगे, क्योंकि भाई उनकी मजबूरी है, उनकी कोई गलती भी नहीं है। अगर वहाँ पे गए हैं बाइक लॉन्च इवेंट पे तो आप सब कुछ ओपनली नहीं बता सकते, बट हम घर पे बैठे हैं तो हम ओपनली सब कुछ बता सकते हैं, बात कर सकते हैं। मे बी आपको मेरी बातें अच्छी लगे, बुरी भी लगे, प्लीज़ कमेंट करके बताना, कोई बात नहीं है, सबकी थिंकिंग अलग अलग होती है। सबसे पहले तो भाई एक क्वेश्चन है कि ये N125 है क्यों? N160, N250 से कुछ भी सिमिलरिटी है इस बाइक में? नहीं। तो N125 नाम देने का तो कोई सेंस वैसे समझ में नहीं आता, बट एक चीज काफी अच्छी की है बजाज ने कि N160 या N250 जैसा नहीं बनाया, वरना सब सेम हो जाता तो भाई N160 वालों को, 250 वालों को थोड़ा तो बुरा लगता ही। तो ये चीज काफी अच्छी है, बट N125 नाम देने का कोई सेंस नहीं बनता था। अब पहले बात कर लेते हैं बाइक के बारे में। 125 सीसी की ये बाइक है, जो इसका बॉडी वेट है अप्रॉक्स वो भी 125 केजी के ही आसपास है या 124 केजी के आसपास है। पावर अच्छी डिलीवर करेगी ये तो पक्का है भाई। 12 PS की पावर अप्रॉक्स 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क भी देती है। और बजाज का ऐसा क्लेम है 0 टू 60 सबसे फास्टेस्ट जाएगी ये। तो 125 सीसी की बाइक में उतना ज़्यादा पावर की तो किसी को नीड नहीं है। और अप्रॉक्स ऑनेस्टली बताऊं सब घूम फिर के एक ही जैसी पावर ही देंगी, चाहे आप रेडर ले लो, एक्सट्रीम ले लो, क्योंकि जो मोस्टली 125 सीसी में एक स्पोर्ट कैटेगरी में जो यंगस्टर लेते हैं, तीन ही मेन बाइकें आती हैं आपकी, बाकी साइन वगैरह भी आती है, बट आप तीन पे ही फोकस करो, एक्सट्रीम 125, रेडर 125 और अब नई नवेली पल्सर 125 और एक इन्हीं की फैमिली की है NS 125। ठीक है, पीछे वाले टायर आपको भाई 110 सेक्शन का मिलेगा, दो वेरिएंट में आते हैं तो एक वेरिएंट में वो 100 सेक्शन का ही होगा। 5 स्पीड का आपको गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। ग्राउंड क्लियरेंस काफी अच्छा है, अप्रॉक्स 170 के आसपास है, और सीट हाइट भी काफी अच्छी है 795 mm, तो 125 सीसी में ये होती ही है। आपको डिजिटल मीटर देखने को मिल जाएगा, एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाएगी, जो कि भाई वर्क अच्छा करेगी, उम्मीद ऐसा करते हैं। बाकी जब वो आएगी तो टेस्टिंग वगैरह होगी, जब आएगी ride review भी करेंगे। अब आते हैं सबसे मेन चीज पे भाई, पावर ओवर सब बता दी, मेन मेन चीजें जो आपको स्प्लिट सीट आती है सभी को पता है, बट आते हैं मेन चीज पे भाई, लुक कैसा लगा। मतलब मैं एक चीज बोलूंगा, हो सकता है मे बी टाइम के साथ आपको ये लुक अच्छा लगने लगे, बट ये एडवेंचर टाइप की आपको बाइक नहीं लग रही, आगे से इसकी हेडलाइट होंडा से कॉपी नहीं लग रही, प्लीज सही से बताना आप लोग।
मुझे तो भाई हल्का सा भी हॉर्नेट टाइप वाली इसकी हेडलाइट लग रही है और एडवेंचर टाइप का देने का लुक किया, जैसे वो होंडा की आती है ना एक 200 सीसी वाली एडवेंचर एडवेंचर वाली बाइक, उस टाइप का हल्का सा इसका लुक देने की कोशिश की गई है। स्प्लिट सीट इसकी चलो ठीक है, पीछे टेल लाइट वैसी है, बट यार N125 है। एक चीज़ आपको बताओ, मतलब ये बजाज एक ऐसी कंपनी है जिसने एक लेजेंडरी पल्सर 150 लॉन्च की थी, 220 इनकी बाइक थी, 200 NS, 200 RS, मतलब वो टाइम गया कहाँ, वो इंजीनियर्स वो डिजाइनर्स कहाँ चले गए। मतलब आप एक बार 220 सोचो जब वो लॉन्च हुई थी, मतलब क्या यूनिक बाइक थी। और ऐसा नहीं है 220 के बाद RS जब लॉन्च हुई क्या यूनिक, डोमिनर इन्होंने लॉन्च की क्या यूनिक बाइक, क्या यूनिक कॉन्सेप्ट, सब कुछ यूनिक। उसके बाद से डोमिनर के बाद से तो मुझे लग नहीं रहा कि N160 N250 को छोड़ के ये कोई भी ढंग की वैसी बेहतरीन बाइक अलग बना पाए। N125 का देख लो, मतलब जो अभी लॉन्च हुई है उसके सॉकर्स भाई, वो जो CNG वाली आती है फ्रीडम, उससे मिलते जुलते हैं, इतने तो अजीब से ही सॉकर्स दे रखे हैं। NS का अब तक ही कोई अपडेट नहीं आ पाया, RS का कोई अपडेट नहीं आ पाया, 220 का कोई अपडेट नहीं आ पाया। तो मतलब बजाज के डिजाइनर्स को भाई पता नहीं क्या हुआ है, बट मुझे ऑनेस्टली बताऊं लुक में ये अच्छी नहीं लगी भाई, मुझे नहीं उतनी अच्छी लगी। अब वो अच्छी क्यों नहीं लगी मैं आपको एक ऑनेस्टली चीज बताता हूँ। कोई यूट्यूबर्स आपको बोल दे, अभी अभी की बात कर रहा हूँ, आज 21 को ही लॉन्च होगा, 21 को ही मॉर्निंग में वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं। आप बताओ, सही से बताना, अगर आपको फैमिली बाइक चाहिए, मतलब जो आपके पेरेंट्स चला सकें, आप इसको लोगे? भाई कोई भी नहीं लेगा, मतलब कुछ लोग तो लेंगे, बट एक फैमिली बाइक का फील ही नहीं आ रहा कि इस पे आप इजीली अपनी मम्मी पापा को बैठा सको या पापा आपके राइड कर सकें। अनकंफर्टेबल होगा या उनको ऑड लगेगी। अगर उनको एक फैमिली बाइक चाहिए होगी, या तो वो रेडर ले लेंगे, अगर रेडर नहीं भी समझ में आ रही तो वो होंडा की साइन ले लेंगे, इसको नहीं लेंगे बिल्कुल भी। अगर उनको, अगर कोई कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है, उसका है कि भाई बजट कम है लेकिन हमें एक स्पोर्ट्स बाइक चाहिए थोड़ी सी बढ़िया, एक सौ पच्चीस सीसी में हो, माइलेज भी अच्छा मिल जाए। आप एक ऑनेस्टली जवाब दो, आप ये N125 लेना पसंद करोगे या एक्सट्रीम हीरो की एक्सट्रीम 125 लेना पसंद करोगे? लुक्स अच्छे और सबसे बड़ी चीज एक्सट्रीम की 125 सीसी में सिंगल चैनल एबीएस आता है। बजाज इतने टाइम बाद आप बाइक लॉन्च कर रहे हो तो यार एबीएस दे दिया आपने सिंगल चैनल, क्या मतलब है? अगर आप कंपटीशन को बीट करना चाहते हो तो केवल आप पावर से बीट कर, करोगे, वो भी 19-20 की पावर से बीट करोगे, या एक लाइफ सेविंग फीचर्स दोगे अपनी बाइक में जो मैंडेटरी है। मतलब अब एकदम श्योर नहीं, वैसे सिंगल चैनल एबीएस भी नहीं है जहां तक मुझे पता है इस बाइक में, हो तो बहुत अच्छी बात है, वैसे तो नहीं है। तो मतलब एबीएस ही नहीं है बाइक में यार। सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इस बाइक का कि सिंगल चैनल एबीएस भी देने की बजाज ने जहमत मोल नहीं ली। फ्रंट में आप डिस्क देते हो 240 एमएम की, अच्छी बात है, लेकिन बिना एबीएस भाई कोई मतलब नहीं उस चीज का, और कोई भी यूट्यूबर्स इस बारे में बात नहीं करेंगे। सब क्या बात कर रहे हैं, फास्ट भागेगी, स्लीक डिजाइन। अरे स्लीक डिजाइन कैसे भाई, फैमिली वाला कोई बंदा इसको चला नहीं सकता। अच्छा आपके फादर N160 चला सकते हैं, सही से बताना, N250 भी चला सकते हैं, इसको चलाने में उनको ऑड लगेगा क्योंकि वो लुक ही अजीब से एडवेंचर टाइप की बाइक का लुक दे रखा है। रेडर इजीली चला सकते हैं, जिसको फैमिली बाइक चाहिए होगी वो रेडर के साइड जाएगा, साइन के साइड जाएगा, जिसको स्पोर्टी बाइक चाहिए होगी वो भाई मेरे हिसाब से तो एक्सट्रीम के साइड जाएगा, उसमें आपको एबीएस का ऑप्शन मिल रहा है तो काफ़ी बेहतरीन चीज़ बन जाती है एक्सट्रीम 125। तो मुझे लग रहा है कि बजाज के डिजाइनर्स को पता नहीं क्या हो गया। आप इंजन अच्छा दे रहे हो, सब कुछ अच्छा दे रहे हो, किक भी दे रहे हो, 5 स्पीड का गियर बॉक्स भी दे रहे हो, बट लाइफ सेविंग फीचर्स आपको देने चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार कोई एबीएस भी होता ना तो भी इसको लोग ज़्यादा कंसीडर करते कि हाँ भाई चलो हमें कम से कम एबीएस मिल रहा है, अगर हम लुक से हल्का फुल्का कॉम्प्रोमाइज़ कर भी रहे हैं तो एबीएस मिल जा रहा है, तो वहाँ पे आप लैक कर गए, आपने वो नहीं दिया। ओवरऑल बाइक में देखो चीज़ें तो अच्छी हैं वो नो डाउट, बट एबीएस नहीं है, लुक अजीब सी है, मतलब पता नहीं क्या ही बनाने की कोशिश की गई। हाँ हो सकता है मे बी टाइम के साथ अच्छी लगे। तो मेरा कुछ यही था कि भाई ये चीज़ें आपसे शेयर करूँ क्योंकि मुझे पता है भाई कोई अभी भी आज की डेट में ये सब चीज़ें आपसे शेयर नहीं करेगा। मोस्टली सब बाइक की तारीफ ही करेंगे कि हाँ ये देखो पीछे वाला टायर चौड़ा है, आगे वाला ऐसा है, पीछे वाला ऐसा है, इंजन ऐसा है, ब्रेकिंग ऐसी है, सब कुछ यही चीज़ें शेयर होने वाली है, स्पीड ऐसी है। आप लोग आज खुद देख लेना, आपको अच्छे से आइडिया लग जाएगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि सबको बुलाया गया है तो बुराई नहीं कर सकते। बट आप मेरी बातें आपको अगर सही लगे तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, वीडियो को दबा के शेयर करना कि भाई और लोगों को भी ये चीज़ भी पता चले कि भाई एक बार थोड़ा सा लुक पे भी देख लो, सिंगल चैनल एबीएस भी नहीं है, इन सब चीज़ों पे भी ध्यान दे लो। और एबीएस मेरे हिसाब से तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो आई होप आपको ये हल्का सा एक रोस्ट कह लो, इन्फॉर्मेशन कह लो, मेरा पर्सनल ओपिनियन कह लो या जो भी कह लो, मैंने आपको बताया। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक करना, दबा के शेयर करना, कमेंट करना, कमेंट करके अपना ओपिनियन जरूर देना। मेरी बातें गलत हैं कोई बात नहीं, आप अपना ओपिनियन देना कि जैसे कोई और वीडियो देख रहा है, कमेंट देख रहा है, तो उसको आइडिया मिलता रहे कि क्या चीज़ें चल रही हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक करना, कमेंट करना, दबा के शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep loving and keep supporting guys.